बात करेंगे कोरिलेशन मैट्रिक्स के बारे में, ठीक है। तो अब मैट्रिक्स क्या होती है? मैट्रिक्स जो है एरे होता है नंबर्स का, जो कि रोज रोज और कॉलम्स के थ्रू डिफाइन होता है, ठीक है। अब कोरिलेशन मैट्रिक्स जो है वो सिंपली क्या है, एक मैट्रिक्स बनाती है, एक एरे बनाती है, ठीक है, जिसके अंदर जो कोरिलेशन कोएफिशिएंट की वैल्यूज़ डिफाइन हो जाती है, ठीक है, वो दिखाती है, ठीक है। अब क्या है इसमें यहाँ पे आपको इस जो इमेज है एक इसमें टेबल दिख रही होगी, जो कि क्या है हमारे जो फर्स्ट वो कोरिलेशन कोएफिशिएंट की वैल्यूज़ दिखाएगी हमारे उनके बीच में, हमारे वेरिएबल्स के बीच के रिलेशनशिप में, ठीक है। तो अब क्या है, ये जो मैट्रिक्स थी, ये जो टेबल है वो फुल हेल्थ डेटा सेट का यूज़ करती है। तो अब इसमें ऑब्जर्वेशन क्या कर सकते हैं हम, ऑब्जर्वेशन क्या दिखती है हमें कि जो हमारे जो कैलोरी बर्नेज है और जो ड्यूरेशन है, जितना ज़्यादा टाइम है और कैलोरी बर्नेज जो है उनके बीच का जो रिलेशनशिप है वो बहुत ज़्यादा क्लोज है, क्योंकि उनकी जो वैल्यू है वो है वो सॉरी उनकी कोरिलेशन कोएफिशिएंट की जो वैल्यू है वो ज़ीरो पॉइंट एट नाइन आ रही है, जो कि वन के बहुत पास होती है, ठीक है। वन के बहुत पास होने की वजह से हम कह सकते हैं इनके बीच में परफेक्ट रिलेशनशिप, वो परफेक्ट लीनियर रिलेशनशिप हो सकता है, मतलब होने के एकदम काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं, ठीक है, मतलब उसके बहुत पास है। और हम ये चीज़ देखते हैं कि एवरेज पल्स और कैलोरी बर्नेज के बीच में जो लीनियर रिलेशनशिप है वो बिल्कुल नहीं है, मतलब लगभग नहीं है, ठीक है, क्योंकि उसकी जो वैल्यू है, उसके कोरिलेशन कोएफिशिएंट की वैल्यू है वो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू है, और ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू है मतलब वो ज़ीरो के बहुत पास है, तो लगभग है ही नहीं, मतलब है थोड़ी बहुत है। अब हम देखते हैं कि पाइथन के अंदर हम कोरिलेशन मैट्रिक्स कैसे डिफाइन करते हैं, ठीक है। अब उसके अंदर हमारे पास एक फंक्शन होता है सी ओ डबल आर के नाम से, सी ओ डबल आर के नाम से हमारे पास एक फंक्शन होता है पाइथन के अंदर हमारी कोरिलेशन की जो है मैट्रिक्स दिखाने के लिए, ठीक है। अब इसमें क्या है, हम एक राउंड के नाम से एक फंक्शन है उसका भी यूज़ करते हैं, हमारे जो आउटपुट है वो डेसिमल्स में डिफाइन हो सके, ताकि जिसमें क्या मतलब हमें डेसिमल के बाद टू वैल्यूज़ मिले, इसके लिए हम क्या है राउंड का यूज़ करेंगे, ठीक है। तो अब हम इसमें हम कैसे चलाएंगे, हम कोरिलेशन मैट्रिक्स के नाम से एक वेरिएबल बनाएंगे, उसके आगे लिखेंगे राउंड, राउंड मतलब ताकि हमें जो है उसकी वैल्यू है जो है डेसिमल के बाद टू पॉइंट्स दिखें, ठीक है, डेसिमल राउंड, फिर उसमें full health data dot corr, ठीक है, फिर इस वो ब्रैकेट में टू लगा दिए, ब्रैकेट में टू इसलिए ताकि हमारे हमें जो है हमारे डेसिमल के बाद दो डिजिट्स देखने को मिले, ठीक है। अब अगर आप यहाँ पे थ्री थ्री लिखते तो हमें डेसिमल के बाद हमें थ्री डिजिट्स देखने को मिलती, ठीक है। अब हम इसे क्या प्रिंट कराएंगे कोरिलेशन मैट्रिक्स को, तो वो हमारे पास कुछ इस तरीके से आउटपुट बन के आएगी, ठीक है, जो कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, ठीक है। इसमें आपको दिख रहा होगा कि जो हमारी कैलोरी बढ़ने जो ड्यूरेशन के बीच में जो कोरिलेशन कोएफिशिएंट है उसकी वैल्यू आपको दिख रही होगी ज़ीरो पॉइंट एट नाइन है, और कैलोरी बढ़ने जो एवरेज पल्स के बीच में जो रिलेशनशिप है वो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू है, जो कि हमने बात की थी, ठीक है। तो और इसमें क्या है, हम इसका यूज़ करेंगे हीट मैप में, हम इसे क्या है हीट मैप के थ्रू यूज़ करेंगे। अब हीट मैप का हम यूज़ कर सकते हैं उसे विजुअलाइज करने के लिए, ठीक है। कोरिलेशन को दो वेरिएबल्स के बीच में, मतलब कुछ वेरिएबल्स के बीच में जो कोरिलेशन है उसको विजुअलाइज करने के लिए हम हीट मैप का यूज़ करेंगे, ठीक है। तो अब इसमें क्या है, जितना ज़्यादा कोरिलेशन कोएफिशिएंट जो है वो वन के जितना ज़्यादा क्लोज होगा उतना ज़्यादा हमारा स्क्वायर ग्रीन होगा, ठीक है, और जितना ज़्यादा उससे दूर होगा वो उतना ज़्यादा हमारा स्क्वायर ब्राउन होता जाएगा, ठीक है। तो हम इस तरीके से देख सकते हैं, ये आपको नीचे एग्जाम्पल दिख रहा होगा। और इसमें क्या है, अब हम हीट मैप बनाने के लिए हमारे पास एक लाइब्रेरी है सी बॉन्ड के नाम से, उसका यूज़ करेंगे, ठीक है।
हम सी बॉन्ड का यूज़ करेंगे हीट मैप बनाने के लिए। अब इसका क्या है, पाइथन Code ऐसा होगा कि हम पहले क्या है मैट प्लॉट लाइब्रेरी इंपोर्ट कराएंगे जिसके अंदर हमारा फंक्शन होगा पाई प्लॉट के नाम से, ठीक है। फिर हम उसके अंदर क्या है सी बॉन्ड लाइब्रेरी को भी इंपोर्ट कराएंगे S C N C S N S के नाम से हम उसे इंपोर्ट करा दिया, ठीक है। अब हम क्या है कोरिलेशन निकाल रहे हैं फुल डेटा का, तो हमने क्या लिख दिया full health data dot correlation, ठीक है। अब क्या है फिर हम एक दूसरा पहले बनाएंगे एक्सेस कोरिलेशन के नाम से, ठीक है। एक्सेस करने के लिए उसके अंदर डाल देंगे हमारी जो लाइब्रेरी है उसका यूज़ करेंगे S N S dot heat map, ताकि वो क्या है उसे हीट मैप के थ्रू डिफाइन कर सके, दिखा सके हीट मैप। और उसमें हमने क्या डाला है कोरिलेशन फुल हेल्थ, ठीक है। कोरिलेशन फुल हेल्थ के हमारा के अंदर हमारे पास हमारे फुल हेल्थ डेटा का कोरिलेशन वैल्यू है, ठीक है। अब उसमें क्या करेंगे V minimum equals to minus one, V max equals to one और सेंटर जो है ज़ीरो, मतलब क्या है वो हाई मतलब मिनिमम जो है उसकी वैल्यू माइनस वन होगी, मैक्सिमम वन होगी और जो सेंटर है वो ज़ीरो होगा, ठीक है। अब क्या करेंगे हम एक सी मैप के नाम से एक वो वेरिएबल बनाएंगे जिसका यूज़ क्या करेंगे हम एज अ कैनवास यूज़ करेंगे, उसमें हमारा हीट मैप डिज़ाइन करने के लिए, ड्रॉ करने के लिए उसे एज अ कैनवास यूज़ करेंगे सी मैप को, ठीक है। उसके बाद हम करेंगे S N S dot diverging palette, मतलब क्या है एस एन एस जो हमारी लाइब्रेरी है सी बॉन्ड की उसके अंदर है हमारा एक फंक्शन है डाइवर्गिंग पैलेट के नाम से, जो कि उसे डिज़ाइन करने के लिए कि उसमें जो है वो उसकी डायमेंशंस डिफाइन करने के लिए, ठीक है। हम उसे फिर शो कर देंगे तो हमें हमारा जो है वो हीट मैप शो हो जाएगा, ठीक है। तो इस लेक्चर के बस इतना ही। Hope you got all the points in the lecture and still if you have any queries you can put it in the Q and A section. Thank you.